प्रिय हिंदी मित्रों, नमस्कार। Hightech Hindi परिवार में आपका स्वागत है। एक नए महत्वपूर्ण और ज़रूरी वीडियो के साथ आज हम पुनः उपस्थित हैं। अति महत्वपूर्ण प्रश्नों की सीरीज चल रही है। इसके अंतर्गत NTA NET JRF, TGT, PGT, KVS, NVS, college lecturer, साथ ही साथ डीएसएसबी की परीक्षा में आने वाले, आ चुके या जिनके आने की संभावना सर्वाधिक है, ऐसे सभी महत्वपूर्ण प्रश्नों को शामिल करके ये सीरीज लाई जा रही है। अब तक इसके 11 वीडियो हो गए हैं। कई मित्र बीच में शामिल हुए हैं। उनकी जानकारी के लिए हम बता दें कि अति महत्वपूर्ण प्रश्नों की सीरीज का जो प्लेलिस्ट है उसमें जाकर के आपको 11 वीडियो मिल सकते हैं। उनको रिवीजन करने के लिए आप पुनः देख सकते हैं। 10 मिनट 15 मिनट के वीडियो हैं। अगर आप उनको देख करके उन प्रश्नों को कहीं नोट करते हैं, कहीं लिखते हैं या ज़रूरी प्रश्नों को आप ध्यान में रखते हैं तो आने वाली जो भी आगामी आपकी परीक्षा है उसमें आपको विशेष लाभ होगा। इस वीडियो का जो पीडीएफ है वह हम आज अपने telegram लिंक में डालेंगे। जिन मित्रों को भी पीडीएफ चाहिए वे वहां से डाउनलोड कर सकते हैं। खास बात ये, बहुत खुशी की बात है कि कल का जो वीडियो था, पिछला वीडियो, दिन ब दिन जैसे जैसे हम वीडियो बनाते जा रहे हैं मित्रों के कमेंट करने की संख्या बढ़ती जा रही है। ये हमारे लिए Hightech Hindi के लिए बहुत सुखद है। ज़्यादा से ज़्यादा कमेंट करें। आप जितने ज़्यादा कमेंट करते हैं, आपको कई बार लगता होगा कि सर तो बहुत ही सरल प्रश्न पूछ रहे हैं, ऐसे प्रश्नों का उत्तर क्यों देना कि तार सप्तक का प्रकाशन वर्ष क्या है, सारे तार सप्तकों के प्रकाशन वर्ष बताइए, या फला की रचनाएं क्या हैं। मित्रों यकीन मानिए, यही प्रश्न जिनको अभी आज आप छोड़ रहे हैं, यही प्रश्न आप परीक्षा में गलत करके आएंगे। इसलिए किसी भी प्रश्न को आप इग्नोर मत करें। कोई कमेंट नहीं करता है ना करे, कोई बात नहीं है। कई मित्र तो ऐसे हैं कि उनको लगता है कि किसी ने किसी दूसरे मित्र ने सही कमेंट कर दिया है तो अब ये सही है तो हम क्यों कमेंट करें। आप यकीन मानिए, उसने कमेंट किया, उसने अपनी स्थिति को, अपनी स्मृति को फिर से रिवाइज किया, फिर से मजबूत किया, कमेंट करके उन्होंने अपने को सफलता के और नज़दीक किया, करीब किया। और जिन मित्रों ने उसको देख करके आलसवश या किसी कारणवश कमेंट नहीं किया, आप ये मान लीजिए कि आप उनसे एक स्टेप पीछे चल रहे हैं और जिस बंदे ने कमेंट किया है वो आपसे एक स्टेप आगे चल रहा है, क्योंकि उसने चीज़ों को लिखा है और लिख देने के बाद चीज़ें अपने आप याद हो जाती हैं या स्मृति पटल पर वो अंकित हो जाती हैं। और जब परीक्षा आती है तो रट, जिन लोगों ने रटा है और जिन लोगों ने लट रट करके कहीं लिखा है, बार बार रिवीजन किया है, वे लोग सफलता के अधिक करीब होते हैं। तो इसलिए ज़्यादा से ज़्यादा मित्र कमेंट करें। प्रश्न सरल है, कठिन है, इसका निर्धारण आप दूसरों पर छोड़ दीजिए, इसका निर्धारण आप परीक्षक पर छोड़ दीजिए। आप तो प्रश्नों के उत्तर देने का प्रयास करें। अगर उत्तर गलत होता है तो निसंदेह Hightech Hindi आपकी मदद करेगा, मार्गदर्शक का काम करेगा और सही प्रश्नों के उत्तर आपको बताएगा। तो आइए आज का वीडियो शुरू करते हैं। पिछले वीडियो में हमने प्रश्न पूछा था कि वर्तमान भारतीय गणतंत्र में हिंदी भाषा किस विशेष भाषा के रूप में मान्य है? राजभाषा के रूप में हमने एक वीडियो बनाया है जिसमें इन सभी बातों को कि राष्ट्रभाषा किसे कहते हैं, संचार भाषा किसे कहते हैं, संपर्क भाषा क्या होती है, माध्यम भाषा क्या होती है, सब पर हमने बात की है। हिंदी भारतीय गणतंत्र में राजभाषा के रूप में मान्य है। राजभाषा से आशय राजा की भाषा से नहीं है, राजभाषा से आशय राजकीय भाषा से है, यानी ऑफिशियल लैंग्वेज लैंग्वेज से है। तो हिंदी को मान्यता संविधान में किस रूप में है? ऑफिशियल लैंग्वेज के रूप में है। तीन से तीन सौ इक्यावन अनुच्छेद के अंतर्गत इसे रखा गया है और उसमें भाषाओं के संबंध में बात की गई है। इस पर पूरे 40 मिनट का एक हमने वीडियो बनाया और ढेर सारी बातों की चर्चा की है। मुझे नहीं लगता कि इसके बाद कोई भी प्रश्न राजभाषा से आपका गलत होगा। यदि आपने अब तक उस वीडियो को नहीं देखा है तो अभी जाकर के आपको उस वीडियो को देखना चाहिए। आज का प्रश्न है, पहला प्रश्न है, पंचवटी प्रसंग काव्य के रचयिता कौन है? पंचवटी प्रसंग काव्य के रचयिता कौन है? मैथिली शरणगुप्त, निराला प्रसाद और केशवदास। तो केशवदास को तो अलग ही कर दीजिए, केशवदास ने ऐसी कोई रचना नहीं लिखी, अगर आपने पढ़ा होगा तो आपको पता है। प्रसाद ने भी काव्य के रूप में ऐसा कुछ नहीं लिखा है। मैथिली शरणगुप्त और निराला ये दो फंसाने वाले हैं, इसका सही उत्तर होगा निराला। परिमल में संग्रहित है पंचवटी प्रसंग और वहां उन्होंने परिमल में लिखा है पंचवटी प्रसंग करके उनका काव्य है। ठीक है, तो ये इसका सही उत्तर होगा निराला। आप हमें बताएंगे निराला की तीन रचनाएं हैं, तुलसीदास, राम की शक्ति पूजा और सरोज स्मृति। इनका प्रकाशन वर्ष क्या है? परीक्षा में बहुत पूछा जाता है, क्रम पूछा जाता है या प्रकाशन वर्ष पूछा जाता है। अब ये प्रश्न भी कहने में आसान लग रहा होगा, लेकिन जब आप स्मृति पर जोर डालेंगे तो ये प्रश्न अपने आप कठिन हो जाएगा। आप बताएंगे हमें कि सरोज स्मृति, तुलसीदास और राम की शक्ति पूजा का प्रकाशन वर्ष क्या है। बांधो न नाव इस ठाव के लेखक, बांधो न नाव इस ठाव के लेखक कौन है, ये पूछा गया है। उपेंद्रनाथ अश्क, निराला जयशंकर प्रसाद और मुक्तिबोध दिया हुआ है। मुक्तिबोध और प्रसाद तो हो नहीं सकते, आप सबको पता है कि इन्होंने क्या लिखा है। निराला ने एक कविता लिखी, यही कंफ्यूज करेगा सवाल आपको। निराला ने एक कविता लिखी है जिस जिसमें इस शब्द का प्रयोग हुआ, बांधो न नाव इस ठाव बंधु, ये पूछेगा सारा गांव बंधु करके उन्होंने एक कविता लिखी है। लेकिन यहाँ कवि नहीं पूछा जा रहा है, यहाँ लेखक पूछा जा रहा है। प्रश्न पर आपको एक एक अक्षर पर विशेष गौर करना है। यहाँ पूछा जा रहा है बांधो न नाव इस ठाव के लेखक कौन है, और लेखक जो है वो लिखता है, यानी ये विधा होगी तो कहानी या उपन्यास हो सकती है। उपेंद्रनाथ अश्क की औपन्यासिक कृति है बांधो न नाव इस ठाव, ये उपेंद्रनाथ अश्क की रचना है। तो इसका सही उत्तर होगा उपेंद्रनाथ अश्क। सितारों के खेल, गिरती दीवारें, गर्म राख, शहर में घूमता आईना, एक नन्ही कंदील, निमिषा जैसे अनेक औपन्यासिक कृतियों को इन्होंने लिखा है। तो इस प्रकार इसका उत्तर सही होगा बांधो न नाव इस ठाव के लेखक कौन है? उपेंद्रनाथ अश्क हैं।
अगला प्रश्न है, सुजान चरित। सुजान चरित के रचयिता कौन है? अब अगर आपने रटा है तो आपको पता होगा कि सुदान, सुजान चरित के रचयिता सूदन है। आपको एक बात और बता दें कि रीतिकाल के जो कवि हैं और रीतिकाल की जो रचनाएँ हैं वह बहुत थोड़ी सी हैं। अगर डॉक्टर नगेंद्र की पुस्तक आप देखेंगे तो एक पन्ने में रीतिबद्ध, रीति सिद्ध और रीति मुक्त कवियों को शामिल कर दिया गया है और उस एक पेज को अगर आप रखते हैं तो यह काम आपका आसान हो जाएगा। सूदन के बारे में अगर बात की जाए तो सूदन जो है माथुर चौबे थे, मथुरा के आसपास के रहने वाले थे। भरतपुर के महाराज सुजान सिंह उपनाम सूरजमल के यहाँ ये रहते थे। सुजान चरित नाम का इन्होंने प्रबंध काव्य भी लिखा है। कोकसार रसकीली वली सुजान हित प्रबंध और कृपाकंद वियोग बेली जैसी इनकी प्रमुख रचनाएँ हैं। बोधा बोधा जो है ये रीतिकाल के बड़े कवियों में आते हैं और बोधा ने क्या लिखा है? विरह वारिश और इश्कनामा इनकी रचना का नाम है। मतीराम के बारे में आप सब जानते हैं कि मतीराम ने फूल मंजरी, रस मंजरी, लक्षण श्रृंगार, साहित्य सार, रसराज जैसे ग्रंथ लिखे हैं। तो इस प्रकार इसका सही उत्तर क्या होगा? इसका सही उत्तर होगा सुजान चरित के रचयिता कौन है? सुजान चरित के रचयिता सूदन है। अगला प्रश्न है, साहित्य मनुष्य के अंतर का उच्छलित आनंद है या कथन किसका है? कथन और कारण पर हमने अब तक तीन से चार वीडियो बनाए हैं, हम आगे भी वीडियो इस पर लाते रहेंगे। साहित्य मनुष्य के अंतर का उच्छलित आनंद है नंद दुलारे वाजपेयी, हजारी प्रसाद द्विवेदी, डॉक्टर नगेंद्र और आचार्य रामचंद्र शुक्ल। ये कथन किसका है? तो यह कथन आचार्य रामचंद्र शुक्ल का है। ये आपको बार बार पढ़ना है, इसे याद नहीं करना है, रट्टाफिकेशन से काम नहीं चलेगा, इसको आपको बार बार पढ़ते रहना है, ये अपने आप चीज़ें आपको याद हो जाएंगी। साहित्य मनुष्य के अंतर का उच्छलित आनंद है, कथन आचार्य रामचंद्र शुक्ल का है। अगला प्रश्न है, महिम भट्ट द्वारा प्रतिपादित सिद्धांत क्या है? महिम भट्ट का नाम आपने सुना होगा, काव्य शास्त्र से इनका संबंध है। महिम भट्ट के द्वारा प्रतिपादित सिद्धांत क्या है? अभिव्यंजनावाद। अभिव्यंजनावाद आपको पता है क्या है? अभिव्यंजनावाद ये क्रोचे का है, जिसे आचार्य रामचंद्र शुक्ल ने बिलायती उत्थान कहा है। वैसे पस, पसंद नहीं करते। लक्षणवाद नाम की कोई चीज़ नहीं है। तात्पर्यवाद भी आपने नहीं सुना होगा। तो इसका सही उत्तर होगा अनुमानवाद। अनुमानवाद क्या है? किसी चीज़ के बारे में जब हम अनुमान करके कोई चीज़ करते हैं तो वो क्या है? और ये अनुमान जो है ये ध्वनि ध्वनि से संबंधित है। ग्यारहवीं शताब्दी में महिम भट्ट जो है आते हैं, व्यक्ति विवेक नाम की इनकी महत्वपूर्ण रचना है। तो ये ध्वन्यालोक का खंडन करने के लिए इन्होंने व्यक्ति विवेक लिखा था। तो ध्वनि के अंतर्गत जो ध्वनि का अंतर्भाव है उसे वे अनुमान मानते हैं महिम भट्ट, और ये महिम भट्ट द्वारा प्रतिपादित सिद्धांत है अनुमानवाद।
चंपू काव्य के दो भेद हैं, ये यहाँ बता दिया गया है, ठीक है। चंपू काव्य के कितने भेद हैं? दो भेद हैं। अब प्रश्न क्या पूछा है कि उन दो भेदों के नाम क्या हैं? विरुद्ध कपालक, विरुद्ध कुलक, विरुद्ध व्रज्या और विरुद्ध करम्भक। तो इसका सही उत्तर होगा विरुद्ध और करम्भक। चंपू होता क्या है? साहित्य दर्पण में आचार्य विश्वनाथ ने कहा है कि गद्य और पद्य की जो मिश्रित रूपरेखा होती है, जो मिश्रित शैली होती है गद्य और पद्य को मिला करके, उसको क्या कहा जाता है? चंपू कहा जाता है। और विरुद्ध और करम्बक ये चंपू काव्य हैं। आप हमें कमेंट करके बताएंगे, अभी अपनी स्मृति पर जोर डालेंगे और जो भी आपको समझ में आता है, जितने भी नाम आपके याद आते हैं, आप बताएंगे कि चंपू काव्य हिंदी साहित्य में किन किन कवियों ने लिखा है या चंपू काव्य की श्रेणी के अंतर्गत कौन कौन सी रचनाएं आती हैं। अगला प्रश्न है, नेक्स्ट क्वेश्चन, समास की अधिकता ओज कहलाती है, किसका कथन है? समास की अधिकता ओज कहलाती है। ओजस मास भूषत्यम, ये कथन किसका है? भरत का है, वामन का है, रुय्यक का है या दंडी का है, किसका है? तो मित्रों ये कथन वामन का है और ये श्लोक जो है ये आपको याद करने पड़ेंगे, इसको और कोई तरीका नहीं, किसी भी ट्रिक या किसी अन्य माध्यम से अगर चीज़ों में बार बार कहता हूँ, Hightech Hindi जो है वो हिंदी साहित्य में कम से कम ट्रिक का समर्थन नहीं करता है। ओज का तात्पर्य होता है क्या? तेज प्रताप या दीप्ति से होता है, जिस काव्य को सुनकर हृदय में उत्साह, वीरता, आवेश जैसे भाव जागृत हो जाते हैं, वहाँ क्या होता है? वो रचना ओजपूर्ण होती है। तो इस प्रकार वामन के मत में रचना का गाढ़त्व जो होता है वो ओज कहलाता है। यह गाढ़त्व आता कहाँ से है? अक्षरों की संश्लिष्टता, समास युक्तता, संयुक्ताक्षर जहाँ पर आते हैं, वर्णों का जहाँ पर द्वित्व हो जाता है, गौड़ीय रीति जहाँ पर पाई जाती है, वहाँ पर ओज और कांति गुण होता है। तो ये जो है समास की अधिकता ओज कहलाती है, किसने माना है? ये वामन ने माना है, ठीक है, वामन ने। इसका सही उत्तर होगा वामन। अगला प्रश्न है, श्रीलाल शुक्ल के उपन्यास राग दरबारी का रंगनाथ की वापसी, रंगनाथ की वापसी शीर्षक से नाट्यांतर किसने किया, नाट्य रूपांतर किसने किया है राग दरबारी का? पहले तो आप हमें कमेंट करके बताएंगे कि राग दरबारी पर श्रीलाल शुक्ल को कौन सा उपन्यास, कौन सा पुरस्कार मिला है, और आप यह भी बताएंगे कि इसका प्रकाशन वर्ष क्या है, परीक्षा में अक्सर पूछा जाता है। साथ ही साथ यदि आपको पता है तो आप गोदान का प्रकाशन वर्ष लिखें, अगर आपको पता है तो आप तमस का प्रकाशन वर्ष लिखें और साथ ही साथ मैला आंचल का प्रकाशन वर्ष लिखें। ऐसी रचनाएं बहुत पूछी जाती हैं। अब आप मुझे पता है कि इनके प्रकाशन वर्ष अगर आप दिमाग पर जोर डालेंगे तो आपको थोड़ा समय लगेगा, इसके लिए अच्छी तैयारी चाहिए। तो इस प्रकार बीच बीच से ऐसे प्रश्न पूछा जाता है। श्रीलाल शुक्ल के उपन्यास राग दरबारी का रंगनाथ की वापसी शीर्षक से नाट्य रूपांतर किसने किया है? गिरीश रस्तोगी ये बड़े नाटककार के रूप में ख्यात ख्यात प्राप्त हैं आलोचना और रंगमंच के जगत में। इन्होंने 1982 में राग दरबारी जो व्यंग रचना है, व्यंग उपन्यास है श्रीलाल शुक्ल का, उसका जो है नाट्य रूपांतर किया है गिरीश रस्तोगी ने। कुसुम कुमार, शोभना भूटानी और शांति मेहरोत्रा भी सभी के सभी नाटककार हैं। इनका नाम आपको जानना चाहिए, इनके नाटकों के बारे में जानना चाहिए। अगर किसी को इनके नाटक पता है कुसुम कुमार के और शोभना भूटानी के, तो वो जरूर कमेंट करें, उसको लिखें और इसी बहाने उनका पुनः रिवीजन हो जाएगा। श्रीलाल शुक्ल के उपन्यास राग दरबारी का रंगनाथ की वापसी शीर्षक से नाट्य रूपांतर किसने किया? गिरीश रस्तोगी ने किया। कब किया? उन्नीस सौ बयासी में किया। चूलिका किसका भेद है? ये प्रश्न पूछा जाता है, चूलिका जो है किसका भेद है? देखिए प्रश्न कहाँ कहाँ से आता है। अगर आपने रटा हुआ है गाइडों से या कहीं से तो ये प्रश्न आपका गलत होगा, इसलिए आपको पुस्तकें पढ़नी चाहिए। अगर आपने प्राकृत पढ़ा है, प्राकृत की विशेषताएं पढ़ी हैं, तो आपको पता चलेगा कि प्राकृत का एक भेद क्या है, चूलिका भी है। पैसाची, मागधी, शौरसेनी, ये सब जो है ये किसके? प्राकृत के भेद के अंतर्गत आते हैं। पाली के भेद के अंतर्गत भी हमने बताया है, उस पर हमने वीडियो भी बनाया है। अपभ्रंश और पारसी का तो इससे कोई लेना देना ही नहीं है। तो इसका सही उत्तर होगा चूलिका किसका भेद है? चूलिका प्राकृत का भेद है। अगला प्रश्न है, मुद्रा राक्षस द्वारा तिलचट्टा नाटक में तिलचट्टा किसका प्रतीक है? तो पहले तो एक प्रश्न आपको यही मिल जाएगा कि मुद्रा राक्षस तिलचट्टा किसका नाटक है, तो ये मुद्रा राक्षस का नाटक है। अब प्रश्न पूछा जा रहा है कि तिलचट्टा प्रतीक किसका है? यौन कुंठाओं का, मानव मन की पाशविक वृत्तियों का, अधिकारी वर्ग की स्वार्थपरता और क्रूरता का और समाजव्यापी संत्रास का। अब अगर आपने इसके बारे में कहीं किसी पुस्तक में पढ़ा है, खास करके व्याख्यात्मक पुस्तक आपने पढ़ी है, फिर वह डॉक्टर नगेंद्र की पुस्तक हो सकती है या बच्चन सिंह की पुस्तक हो सकती है, उसमें आपको ये मिलेगा कि जो तिलचट्टा है मुद्रा राक्षस का नाटक, उसमें तिलचट्टा यौन कुंठाओं का प्रतीक है। आप हमें बताएंगे कि मुद्रा राक्षस का जन्म स्थान कहाँ हुआ था और मुद्रा राक्षस ने किस पत्र पत्रिका का संपादन किया था। बहुत महत्वपूर्ण प्रश्न एक बार पूछा जा चुका है परीक्षा में। हाल के दिनों में इनका निधन हुआ था पिछले दो, दो साल पहले। तो ये कहाँ के रहने वाले थे, इनका मूल नाम क्या था और इन्होंने किस पत्र का संपादन किया था, ये सारी बातें आप अगर पता है तो आप कमेंट करें। मज़े की बात यह है कि कल के जो वीडियो हमने बनाए थे उसमें मित्रों ने जो कमेंट किए हैं बहुत अच्छा कमेंट किया है, फिर वह चाहे तार सप्तक के बारे में हो या जो भी सवाल हमने पूछे थे उसके बारे में जितनी भी जानकारी थी उन्होंने पूरा लिखा है कमेंट में, और ये देख करके मुझे बहुत अच्छा लगा है। उसके लिए आप सभी को ढेर सारा धन्यवाद और ढेर सारी शुभकामनाएं। ऐसे ही कमेंट आप करते रहें, ये एक एक कमेंट जो है एक एक स्टेप है सफलता की ओर। अगला प्रश्न है, किस ग्रंथ में कलचूरी राजवंश के किसी सामंत की सात नायिकाओं का नक्शिक वर्णन है? यह आदिकाल से प्रश्न है और इसका सही उत्तर होगा कुबलय माला कथा। किस ग्रंथ में कलचूरी राजवंश के किसी सामंत की सात नायिकाओं का नक्शिक वर्णन है? तो इसका सही उत्तर होगा कुबलय माला कथा। संत साहित्य में प्रयुक्त बंक नाली, ये प्रश्न हमने शायद पूछ लिया है या नहीं पूछा है, ये परीक्षा में आए हुए प्रश्न है। संत साहित्य में प्रयुक्त बंक नाली का पर्याय क्या है? इसका पर्याय है वक्र नाली।
अगला प्रश्न है, रहस्य पुरुष का बिंब मुक्तिबोध की किस कविता में नहीं है? रहस्य पुरुष जो है ये इसका सही उत्तर होगा अंधेरे में। अंधेरे में कविता में जो है मुक्तिबोध की रहस्य पुरुष का बिंब मिलता है। भ्रमर गुफा, भ्रमर गुफा के लिए दूसरा उपयुक्त नाम क्या है? इसका दूसरा उपयुक्त नाम क्या है? ब्रह्मरंध्र है। ठीक है, हृदय, नाभिचक्र और मूलाधार से इसका कोई लेना देना नहीं, इसका सही उत्तर होगा ब्रह्मरंध्र। ब्रह्मरंध्र का संबंध किससे है? भ्रमर गुफा से है। अगला प्रश्न है, किस आचार्य ने अलंकार और अलंकार में अभेद, अभेद माने कोई भेद नहीं, आ यहाँ देखिए लगा हुआ है उपसर्ग और भेद, आ मीन्स होता है ना, ठीक है, तो ये कह रहा है कि कोई भेद नहीं है अलंकार और अलंकार में। ये किसने कहा है? ये कहा है आचार्य रामचंद्र शुक्ल ने कहा है। भामा, कुंतक और विश्वनाथ का इससे संबंध नहीं है। क्यों संबंध नहीं है? क्योंकि ये सभी जो है कुंतक और विश्वनाथ का तो संप्रदाय ही अलग है, ये रस से आते हैं और कुंतक वक्रोक्ति से आते हैं। भामा जो है ये अलंकारवादी होने के बाद भी इन्होंने इस पर बात नहीं की है। इसका सही उत्तर होगा आचार्य रामचंद्र शुक्ल। अगला प्रश्न है, छायावाद में वक्रता का वैभव मिलता है, प्रसाद के काव्य में निम्नलिखित में से किसका उत्कर्ष मिलता है? तो अभिव्यंजना का उत्कर्ष मिलता है प्रसाद के काव्य में। जयशंकर प्रसाद नाटकों के क्षेत्र में बहुत प्रसिद्ध हैं। अगर आपको उनके नाटकों के क्रम पता हैं और उनका प्रकाशन वर्ष पता है तो आप हमें कमेंट करके बताएं। जयशंकर प्रसाद के प्रमुख नाटक कौन से हैं और उनका प्रकाशन वर्ष क्या है, उसी क्रम में आरोही या अवरोही क्रम में आप उन रचनाओं को लिखें, कमेंट करें। इससे क्या होगा कि इस प्रश्न का आपको एक बार फिर से रिवीजन हो जाएगा। छायावाद में वक्रता का वैभव मिलता है, प्रसाद के काव्य में निम्नलिखित में से किसका उत्कर्ष मिलता है? अभिव्यंजना का उत्कर्ष मिलता है। उबटन का तत्सम रूप क्या है? अक्सर कई मित्र कहते रहते हैं कि सर आप जो है टीजीटी पीजीटी के प्रश्न इसमें नहीं डालते हैं, तो ये देखिए सामान्य हिंदी का प्रश्न है। उबटन शब्द का तत्सम रूप क्या है? ऊर्ध्वतन जो है ये उबटन का, उबटन मतलब क्या होता है कि लेपन होता है, जिसको हम लोग घरों में अपने प्रयोग किया जाता है सुंदरता के लिए या शरीर की सफाई के लिए। उबटन जो है का तत्सम रूप क्या है? ऊर्ध्वतन है। आज का प्रश्न क्या है? आज के वीडियो का प्रश्न है कि धूसर किसका पर्याय है, यानी धूसर से तात्पर्य क्या है? अश्व, मेघ, गर्दभ और अजा। इस प्रश्न का उत्तर आप कमेंट करके हमें देंगे। ज़्यादा से ज़्यादा मित्र कमेंट करेंगे। मैं बार बार आपसे कह रहा हूँ कि आपका हर एक कमेंट एक स्टेप है सफलता की ओर। कोई कमेंट करता है, नहीं करता है, यह उसका व्यक्तिगत विषय है, लेकिन आपका व्यक्तिगत विषय है सफलता। अगर आप कमेंट करते हैं तो आप सफलता के और करीब जा रहे होते हैं। प्रश्न गलत होगा या सही होगा, इस इस पर ध्यान देने की आपको ज़रूरत नहीं है। अगर प्रश्न गलत हुआ तो एक नया प्रश्न आप सीखेंगे। अगर आपका प्रश्न सही हुआ तो आपका कॉन्फिडेंस और बढ़ेगा। इसलिए इस प्रश्न का उत्तर आप ज़रूर दें। ज़्यादा से ज़्यादा मित्र कमेंट करें, लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करें। अगला वीडियो लेकर के हम शीघ्र आ रहे हैं। हिंदी विषय से संबंधित किसी भी प्रकार की समस्या, कोई प्रश्न, कोई सुझाव या सहयोग हो तो आप हमें लिख सकते हैं, ईमेल कर सकते हैं। तब तक के लिए धन्यवाद।